पुजंडा साफ है अमारा राम मंदीर है किने भारतिन दापाड़ी को चार सो के पार सीफ पहुचा नहीं है जोगी जी की सरकार में सब अपने आपको सकून और चैन महसूस कर रहे हैं बेरोजगारी का दंस सारे युवा जहल रहे हैं यूपी में रोजगार रही नहीं गया है नमस्कार मैं हूँ राम मनहोर तिरपाथी आप देख रहे हैं अमार रुजाला देश के सबसे बड़ी पर लोग सभा चुनाव नजदीक आ गया है सियासी डल अपनी बिसात में चुछाने में लगी हुई हैं हम गोरगपूर के आल्टियो चुराहे पे हैं यहां कुछ यूवा प्रभुद्वर के लोग साथी मोजूद हैं हम जानते हैं कि क्या होगा इनका चुनावी मुद्दा इनका है प्रभारों किन अमस्कार क्या नाम है ल Kommt क्रत्यासी चंते होस्ते क्या एजंडा की करिदिन कहां तक कार्ण हो पैया यह एक मरे अभीत करें चुनाव चल रहे हैं मं उत्तर प्रतीत हो कि पास रोजगार नहीं आपकोई सीदी भरती नहीं पेपर लीग से तरस्त है जंता कि आलोक सिंग इस लोग सभाचुनाओं में मत देते वक्त क्या एजंडा होगा एजंडा साफ है बेरोजगारी का दंस सारे युवा जहल रहे हैं आज आलम यह है कि यूपी और गोरकपूर के जो युवा है वो अभिहार में जाकर रोजगार पा रहे हैं यूपी में रोजग काम कराने के लिए कितना पैसा देना पड़ता है आपको इस पर रूप से पता चल जाएगा ब्रस्टाचार अपने चरम पे है बेरोजगारी अपने चरम पे है इस सरकार में कोई सुनने वाला नहीं है फर्यादी दर-बदर की ठोकरे खा रहे हैं यह सरकार बस आमदा है आम जन मानस को बेकार करने के लिए गरीब पिछडों सोसितों वंचितों की लड़ाई लड़ने वाला आज कोई नहीं है कोई अगर आवाज उठाता है तो उसके उपर मुकदमे डाल दिये जाते है उसको प्रतालित किया जाता है कि कोई अगर अपनी फर्याद ले कर जाता है उससे पहले पैसा मांगा जाता है तभी उसकी फर्याद सुनी जाती है आज के डेट में कानून विवस्ता पूर्ड रूप से फ्लाप है बारतिये जन्ता पार्टी पूर्ड रूप से फ्लाप है अगर उसे दस में से अंक मिलना हो तो सायद एक अंक भी न दिया जा सकता है देखेए एजेंडा बहुत साफ है विकास कानूर राष्टवाद ये हमारा एजेंडा है हमारे साथी ने कहा कि कानून बेवस्था किसीती है कि उत्ता प्रजफ में जोगियारीत नाजी का सासन है और गुंडे माफिया थर थर काप रहे हैं एक समय था जब थानों को किसी पार्टी के कारे करता चलाया करते थे ये दिन हमारे साथी को याद नहीं है लेकिन मैं पूरे गारंटी के साथ कहता हूँ बहुत इमांदारी के साथ कह सकता हूँ कि पच्छो विपच्छो आम हो खास भी दे पमांटी के सहरो छोड़ हो जोगी जीी की सरकार में सब अपने आपको सकून और चैन महसूस कर रहे हैं आप गोरपुरे चीनी मिल गीडा में चले चाहिए तरह-तर के कार खाने लगा करके जिस तरह से युवाओं को रोजगार देने का काम हमारी सरकार कर रहे है भारती जनता पार्टी की सरकार कर रही है निश्ची तुरूप से अन्य सरकारों के लिए ये आईना दिखाने का काम ह और चुनाओ प्रमाण है हम लागातार 17 चुनाओ जीत रहे हैं 22 जीते और 24 भी इस चुनाओ को हम बड़ी ओटों से और बड़ी सीट के साथ जीत करके आएंगे तो हम अपने साथ ही हमारी बात कुछ समझेंगे जनता ओट दे करके साबित कर रही है कि आम जनता जोगी जी और कर करबाइए करके उनकी नानियाद दी लाने कारों कॉल कि प्रेएंग में पिसले तरह कर रहा है उसको याद करना चाहिए इसको भी कहना चाहिए केवल दो तरह की बाते यह बरदास योगिन नहीं क्या नम पड़ेगा लोग सभा में प्रत्याशी चुटूर क्या एजंडा रहेगा एजंडा साफ है इस बार भारत के 140 को ने संक्रपी आया कि मोदी जी को 400 मोदी जी की ने भारतिन दापाड़ी को 400 के पार सीट पहुचानी है तो इंडा साफ हमारा राम मंदीर है किसांसमान योजना है हमारा हर प्रकार की इस यूपी में देखिए पहले हम ठीक से बैठ करके अपनी बातें रख नहीं सकते थे आज इसती है कि हमाराम से बैठते हैं हमारी महने हमारी बहुए हैं घर की सहसाय लोग सुरच्छीत हैं कोई किसी प्राइब कोई कमी नहीं है सारे अपराधी जेल में बंद हैं जो बाहर है वो आज ठेला लगाकर अपना रोजगार खोज रहे हैं तो इंडा साफ है एग्जिट पोल दो हजार चौबीज एक जून शाम च्छे बजे से लोग सभा चुनाओ के नतीजे चार जून सुभे साथ बजे से देखिए चुनाओ नतीजों से जुड़ी हर खबर सबसे पहले सबसे सटी केवल अमर उजाला पर अमरुजाला.com